चलिए बात करते हैं अगली खबर की, जो कि लखनऊ से मिल रही है, जहाँ पर अब कक्षा बारहवीं के विद्यार्थियों के लिए स्कूल खुलेंगे, प्रैक्टिकल एग्जाम्स के लिए स्कूल खोले जाएँगे। सुबह नौ से शाम चार बजे तक स्कूल खोलने की अनुमति दे दी गई है। डीएम सूर्यपाल गंगवार ने आदेश जारी किया है। तो कक्षा बारहवीं के विद्यार्थियों के लिए अब स्कूल खोले जाएँगे, प्रैक्टिकल एग्जाम्स के लिए स्कूल खुलेंगे। सुबह नौ से शाम चार बजे तक स्कूल खोलने की अनुमति दी गई है। डीएम सूर्यपाल गंगवार ने आदेश जारी किए हैं। चलिए एक बार फिर रुख करते संवाददाता देवेंद्र देवेंद्र प्रताप सिंह की ओर। देवेंद्र, कक्षा बारहवीं के विद्यार्थियों के लिए अब स्कूल खोलने की अनुमति दे दी गई है, क्या कुछ जानकारी? चलिए फिलहाल हमारा संपर्क नहीं हो पा रहा संवाददाता से, लेकिन आपको बता दें कक्षा बारहवीं के विद्यार्थियों के लिए अब स्कूल खोल दिए गए हैं और प्रैक्टिकल एग्जाम्स के लिए स्कूल खोले जाएँगे। सुबह नौ से शाम बारह बजे चार बजे तक स्कूल खोलने की अनुमति दी गई है। डीएम सूर्यपाल गंगवार ने आदेश जारी कर दिए हैं। तो बताते हैं शीतलहर के चलते लखनऊ डीएम सूर्यपाल गंगवार ने विद्यार्थियों में अवकाश को लेकर एक और आदेश जारी किया है। लखनऊ डीएम की ओर से जारी किए गए आदेश के तहत जिन विद्यालयों में प्री बोर्ड का प्रैक्टिकल का एग्जाम, प्री बोर्ड और प्रैक्टिस एग्जाम है, नए आदेश के बाद वे विद्यालय सुबह नौ से लेकर शाम चार बजे तक खोले जा सकते हैं। इससे पहले रविवार को डीएम की ओर से जारी किए गए पत्र में बताया गया था कि कक्षा नौ से बारह तक के विद्यालय जिनमें प्री बोर्ड या प्रैक्टिकल एग्जाम है, वे विद्यालय खास व्यवस्थाओं के साथ खोले जा सकते हैं, व्यवस्थाओं के साथ खोले जा सकते हैं। ये विद्यालय सुबह दस से दोपहर दो बजे तक खुल सकेंगे। विद्यालय में अब नया आदेश लागू होगा और ये ग्यारह जनवरी तक लागू रहेगा। तो अब कक्षा बारहवीं के विद्यार्थियों के लिए एक राहत भरी खबर, प्रैक्टिकल एग्जाम्स के लिए स्कूल खोले जा रहे हैं। सुबह नौ से शाम चार बजे तक स्कूल खोलने की अनुमति दे दी गई है। डीएम सूर्यपाल गंगवार ने आदेश जारी कर दिए हैं। तो इससे पहले लखनऊ डीएम ने निर्देश जारी किए थे कि कक्षा आठ तक के सभी विद्यालय चौदह जनवरी तक बंद रहेंगे। कक्षा नौ से लेकर बारह तक के विद्यालय जिनमें प्री बोर्ड या प्रैक्टिकल एग्जाम नहीं है, ग्यारह जनवरी तक ऑनलाइन कक्षाओं का संचालन किया जाएगा। लेकिन अब एक नया आदेश जारी कर दिया गया है और प्रैक्टिकल एग्जाम प्री बोर्ड को लेकर यह आदेश दिया गया है कि सुबह नौ से लेकर चार बजे तक स्कूल खोले जा सकते हैं। कक्षा बारहवीं के विद्यार्थियों के लिए एक राहत भरी खबर। चलिए एक बार फिर रुख करते संवाददाता देवेंद्र प्रताप सिंह की ओर। देवेंद्र, कक्षा बारहवीं के विद्यार्थियों के लिए एक नया आदेश जारी कर दिया गया है, क्या कुछ जानकारी?
जी बिल्कुल, बता दें कक्षा बारहवीं क्लास के जो बच्चे हैं उनके लिए नया आदेश डीएम ने जारी किया है। इसकी वजह है उनके बोर्ड का जो पेपर है या उनके बोर्ड के जो प्रैक्टिकल है उसको लेकर। और आपको बता दें कि सूर्यपाल गंगवार लखनऊ के जो डीएम है, उन्होंने बोर्ड के पेपर को देखते हुए, बोर्ड के एग्जाम को देखते हुए, बोर्ड के प्रैक्टिकल को देखते हुए नया आदेश जारी किया है, क्योंकि हम बोर्ड को ऑनलाइन नहीं करा सकते हैं, ना ही प्रैक्टिकल को ऑनलाइन करा सकते हैं। इसके साथ ही उन्होंने 12 तक की क्लासेस जो है वो इसके लिए उन्होंने ओपनिंग करने के आदेश तो दे दिए हैं, लेकिन इसमें टाइमिंग भी निर्धारित कर दिए हैं कि सुबह 9 बजे से लेकर शाम को 4 बजे के बीच यही एक टाइम निर्धारित किए गए हैं कि 9 से 4 के बीच ही अपने जो, जो प्रक्रिया है पूरे एग्जाम की या प्रैक्टिकल की, वो इसी के अंदर ही खत्म कर दें, इससे पहले या इसके बाद ना करें। इसकी मेन वजह है मौसम। मौसम को देखते हुए, क्योंकि काफी ज्यादा ठंड बढ़ रही है, इसको देखते हुए सुबह की अपेक्षा जो दिन का दोपहर का समय है उसमें काफी हद तक राहत मिल रही है मौसम में, लेकिन सुबह और शाम ये ऐसी यहाँ पर दिक्कतें हो रही हैं कि एक तो गलन कह सकते हैं कि गलन तरीके से यहाँ पर जो वो छुट्टियां हो रही हैं, सॉरी कह सकते हैं कि ठंड हो रही है, जिसके चलते लखनऊ डीएम ने जो कि नया आदेश निकाला था कि अब 9 से 4 के बीच ही अपनी जो भी शिक्षाएं हैं उनको संपन्न किया जाए, और ये 12 तक के लिए ही अभी फिलहाल लागू किया गया है बोर्ड को देखते हुए। जी
बिल्कुल देवेंद्र, जिस तरह से आप जानकारी दे रहे हैं कक्षा बारहवीं के विद्यार्थियों के लिए नया आदेश जारी किया गया, अगर दसवीं कक्षा की बात की जाए तो क्या उन्हें उनके लिए भी कोई आदेश जारी किए गए हैं या किए जा सकते हैं, क्योंकि दसवीं भी बोर्ड परीक्षा रहती है?
हाँ, नहीं बिल्कुल, दसवीं के लिए भी इसमें भी कोई जारी नहीं किया गया, क्योंकि अभी जो सत्रह तारीख तक की जो सार्वजनिक जो छुट्टी की गई थी, उस छुट्टी छुट्टी के दौरान अभी केवल बारहवीं की परीक्षाएं सामने आ रही हैं, अभी हाई स्कूल की परीक्षाएं सामने नहीं आई हैं, जिसके चलते अभी केवल बारहवीं की परीक्षाओं को लेकर ही बातचीत चल रही थी।
जी,
बाकी अगर दसवीं की परीक्षाओं को लेकर कुछ डेट सामने आती है कि जिसमें ठंडी ज्यादा बढ़ती है और सरकार को छुट्टी के आदेश देने पड़ते हैं, तो हो सकता है फिर ये जो नियम है वो दसवीं क्लास तक में भी लागू किया जा सकता है।
चलिए देवेंद्र बने रहिए आप हमारे साथ, आपसे और जानकारी हम लेते रहेंगे। तो बता दें फिलहाल बारहवीं के विद्यार्थियों के लिए राहत मिली है, उन्हीं के लिए स्कूल खोले जाएंगे, प्रैक्टिकल एग्जाम्स के लिए स्कूल खोले जा रहे हैं। सुबह नौ से शाम चार बजे तक स्कूल खोलने की अनुमति डीएम सूर्यपाल गंगवार ने जारी की है। लेकिन अगर बात की जाए दसवीं बोर्ड की, तो दसवीं के बच्चों के लिए अभी किसी तरह के आदेश जारी नहीं किए गए हैं, लेकिन अनुमान लगाया जा रहा है कि आने वाले दिनों में शायद दसवीं के बच्चों के लिए भी एक राहत भरी खबर हो सकती है, उनके लिए भी स्कूल खोले जा सकते हैं, क्योंकि दसवीं की बोर्ड की परीक्षा है और ऐसे में बच्चों का काफी नुकसान हो रहा है। और ये देखने वाली बात होगी कि कितने दिनों में अब दसवीं के बच्चों के लिए राहत।